Hello everyone, welcome to my channel Physics by Neetu. Today we will discuss on Kepler's law of planetary motion. देखो kepler's law से हमें क्या पता चलता है कि जो भी अब प्लेनेट हैं वो सन के अराउंड किस तरह से रिवॉल्व करते हैं। थ्री लॉज हैं। देखो सबसे पहले वाला लॉ है, जितने भी प्लेनेट रिवॉल्व करते हैं सन के अराउंड, जितने भी प्लेनेट जो हैं सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं वो किस में करते हैं? इलिप्टिकल ऑर्बिट में। जो उनका ऑर्बिट है जिसमें वो रिवॉल्व करते हैं सन के अराउंड, वो कैसा ऑर्बिट है? इलिप्टिकल ऑर्बिट है, वो इलिप्स की शेप का है वो, ठीक है। ये, ये, ये वाली जो शेप होती है ये किसकी होती है? एक इलिप्स की शेप होती है। And sun is at one focus of ellipse, और जो सन है वो कहाँ लोकेटेड है? इस एलिप्स के वन फोकस पे। देखो किस तरह से, पहले हम एक बार देख लें यहाँ पे एलिप्स क्या होता है, ठीक है। देखो एलिप्स की शेप इस तरह से होती है, इस तरह से, ये एक एलिप्स है, ठीक है। देखो एलिप्स क्या होता है, सर्कल को, देखो सर्कल ऐसा है ना, सर्कल को क्या कर दिया है, थोड़ा सा प्रेस कर दिया इस तरह से, तो एलिप्स बन जाता है, ठीक है। अब इस एलिप्स में देखो क्या क्या होता है, जो ये वाली चीज है, ये, ये, ये इसको ज्वाइन कर ले और ये इधर ज्वाइन कर ले, तो ये क्या हो जाएगा, एलिप्स का सेंटर हो जाएगा, ठीक है। इसे हम ओ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसका सेंटर हो गया, ठीक है। अब एलिप्स के क्या होते हैं, दो फोकस होते हैं, एक यहाँ पे, एलिप्स के कितने फोकस होते हैं, दो, एक ये वाला फोकस और एक ये वाला फोकस होता है, ठीक है। तो जो सन है वो इन्हीं दो फोकस में से कहीं कहीं पे लाई करता है, ठीक है। मान लो यहाँ पे है सन, इस फोकस पे, ठीक है, इस तरह से। और जो प्लेनेट है वो रिवॉल्व कर रहे हैं यहाँ पे, मान लो ये वाला प्लेनेट है कोई, ठीक है, ये प्लेनेट है, ऐसे रिवॉल्व कर रहा है इलिप्टिकल ऑर्बिट में, ये इलिप्टिकल ऑर्बिट है, क्लियर। अब देखो एलिप्स के बारे में और क्या-क्या चीजें हैं जो हमें पता होनी चाहिए। देखो यहाँ से लेके ये वाली, ये वाली जो एक्सिस है इसे हम कहते हैं मेजर एक्सिस। क्या कहते हैं इसे हमें? Major axis. कौन सा डिस्टेंस? यहाँ से लेके जो यहाँ तक का है, इसे हम क्या कहते हैं? मेजर एक्सिस, ठीक है। और इसका डिस्टेंस किसके बराबर होता है? ये होता है टू ए के बराबर, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। फिर यहाँ से लेके यहाँ तक अगर मैं बात करूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा? ए, ए, और यहाँ से यहाँ भी कितना हो जाएगा ये ए। और इसे क्या कहते हैं हम? सेमी मेजर एक्सिस। इसे हम क्या कहते हैं? सेमी मेजर एक्सिस। ये वाला, इस वाले पॉइंट का ओ से और ओ से लेके इस पॉइंट तक, इसे हम क्या कहते हैं? सेमी मेजर एक्सिस। और ये डिस्टेंस किसके बराबर होता है? ए के बराबर, और ये भी ए। और ये पूरी जो आपके पास एक्सिस है इसे हम क्या कहते हैं? मेजर एक्सिस। ये टू ए के बराबर होती है, ठीक है। और अगर हम इसकी बात करें, देखो ये वाला जो है, ये वाली, ये वाली जो, ये वाला जो डिस्टेंस है, इसे हम क्या कहते हैं? माइनर एक्सिस। क्या कहते हैं इसे?
माइनर एक्सिस, और ये किसके बराबर होता है, टू बी के बराबर, ठीक है। अगर हम सेमी माइनर एक्सिस की बात करें तो ये वाला हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, ये वाला डिस्टेंस भी आपके पास बी और ये भी बी हो जाएगा। क्लियर हुई यहाँ तक सारी बातें, है ना। यही वाली यहाँ पे देखो, ये वाली ही पिक्चर ड्रॉ की हुई है यहाँ पे, है ना। ये आपके पास क्या हो गया, देखो सन, है ना, और ये इस तरह से जो प्लेनेट है वो रिवॉल्व कर रहा है सन के अराउंड एक एलिप्टिकल ऑर्बिट में। ये आपके पास इलिप्स है, ये इलिप्स का सेंटर हो गया, है ना। और इस वाले को हम क्या कहते हैं, ये वाला जो डिस्टेंस है इसे हमने क्या कहा, ये मेजर एक्सिस होती है, इसका डिस्टेंस होता है टू ए, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक का हो गया ए, और इसे हम कहेंगे सेमी मेजर एक्सिस, ये वाला सेमी मेजर एक्सिस। और ये वाला जो डिस्टेंस है इसे हम बोलते हैं माइनर एक्सिस, और ये किसके बराबर होता है, टू बी के बराबर। क्लियर हो गया, ओके। अब देखो यहाँ पे जो इस सन के सबसे नजदीक वाला पॉइंट होगा, मान लो ये वाला पॉइंट ले रहे हैं हम, ठीक है, ये है पी पॉइंट, ठीक है, ये सन से सबसे ज्यादा नजदीक है, और सन से सबसे ज्यादा दूर पॉइंट कौन सा होगा, ये वाला, इसे ए मान लो, ठीक है। सन के सबसे नजदीक पॉइंट ये पी, और सन से जो दूर है पॉइंट वो कौन सा हो गया, ए, ठीक है। अब देखो ये जो पी पॉइंट है जो सन से बहुत नजदीक है, इस वाले पॉइंट को हम क्या कहते हैं, देखो the closest point P is called perihelion. क्या कहते हैं इसे, पेरीहिलियोन। स्पेलिंग है P E R I H E L I O N, perihelion कहते हैं इसे, ठीक है, जो सन के बहुत नजदीक है। और जो सन से बहुत दूर है ए पॉइंट, इसे हम क्या कहते हैं, एफलियोन। स्पेलिंग है A P H E L I O N, aphelion. इस वाले को कहते हैं एफलियोन, जो दूर है सन से पॉइंट, और जो सन के बहुत नजदीक है उसे हम क्या कहते हैं, पेरीहिलियोन, ठीक है। अब देखो इस फर्स्ट लॉ से हमें क्या चीज पता चलती है, देखो यहां से हमें एक चीज तो क्लियर हो रही है कि जो भी आपके पास प्लेनेट है वो सन से उसका जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं है, है ना। पूरे ऑर्बिट में जब वो रिवॉल्व कर रहा है तो प्लेनेट का सन से डिस्टेंस क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है, अलग-अलग होगा। देखो जब प्लेनेट यहाँ पे होगा तो उसका डिस्टेंस मैक्सिमम होगा, है ना, और यहाँ पे इसका डिस्टेंस कुछ अलग होगा सन से, यहाँ पे अलग होगा, और यहाँ पे सबसे ज्यादा कम होगा डिस्टेंस, है ना। तो फर्स्ट लॉ से हमें क्या पता चल रहा है कि जो भी प्लेनेट है उसका डिस्टेंस सन से क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है, अलग-अलग होता है उसका डिस्टेंस, ठीक है। बस इतनी चीजें थी केपलर फर्स्ट लॉ में, क्लियर हो गया ये आपको सब कुछ, ओके। अब आता है देखो kepler's second law. देखो सेकेंड लॉ को ही हम कहते हैं law of areas. According to this law all the planets sweeps out equal area in equal interval of time. जितने भी प्लेनेट हैं वो इक्वल एरिया स्वीप करते हैं इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में।
और हम इस तरह से कह सकते हैं areal velocity of a planet around the sun is constant. जो भी एरियल वेलोसिटी होगी प्लेनेट की अराउंड the सन वो कैसी रहती है? कांस्टेंट। एरियल वेलोसिटी का मतलब क्या है? Area covered per unit time, area covered per unit time. ये पूरे के पूरे इस ऑर्बिट में क्या रहती है वैल्यू इसकी? कांस्टेंट रहती है। ये आपके पास kepler's second law है। देखो इसको किस तरह से अंडरस्टैंड करेंगे हम, देखो इस तरह से मान लो आपके पास इस तरह से देखो ये एक एलिप्स है, ठीक है, ये इसका क्या बन गया यहाँ पे सेंटर ओ, क्लियर है? ओके, अब देखो इसके जो आपके पास जो है, मान लो यहाँ पे सन है, ठीक है, इस वाले फोकस पे सन है, ये क्या है आपके पास सन, ठीक है। अब देखो कोई प्लेनेट है, ठीक है, अगर वो प्लेनेट मान लो वो प्लेनेट यहाँ पे है, ठीक है, और यहाँ पे ये प्लेनेट है पी वन पोजीशन पे, ठीक है, और आफ्टर एक सेकंड के बाद वो प्लेनेट मूव कर गया और कहाँ रीच कर गया, यहाँ पे पी टू पॉइंट पे रीच कर गया वो, ठीक है। पी वन पे था पहले और वन सेकंड के बाद वो कहाँ रीच कर गया, पी टू पे रीच कर गया। क्लियर है? ओके, अब ये क्या कह रहे हैं कि जो ये एरिया स्वैप कर रहा है इस टाइम पे, ठीक है, अब देखो एरिया निकालना है तो कैसे निकालेंगे, इस पॉइंट को भी यहाँ सन से इस वाले से ज्वाइन कर लो और इसको भी ज्वाइन कर लो, ये वाला जो एरिया, इस एरिया की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, ये वाला एरिया, ये वाला चीज होगी, ठीक है। अब, अब हम एक और लोकेशन ले रहे हैं कि मान लो अभी वो जो पॉइंट है वो यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक, उसने यहाँ तक, ये मान लो आपके पास क्या है पी थ्री, ठीक है, पी थ्री से लेके पी फोर तक रीच किया वो, ये भी वन सेकंड में रीच किया, ठीक है। वन सेकंड में अगर हम यहाँ पे बात करें इस तरफ, ठीक है, तो वन सेकंड में वो प्लेनेट यहाँ से लेके यहाँ तक मूव किया, पी थ्री से लेके पी फोर तक। अब यहाँ पे एरिया कितना होगा, कैसे निकालेंगे एरिया, सन से इसको ज्वाइन करो इस तरह से, ये वाला, और इधर इसको भी ज्वाइन किया सन से, तो इस वाले एरिया की बात कर रहे हैं, ये वाला एरिया जो है, ठीक है। तो ये क्या कह रहे हैं सेकंड लॉ कि जितना जो भी एरिया स्वैप कर रहे हैं सेम टाइम में, ठीक है, यहाँ भी वन सेकंड की बात की हमने और यहाँ भी वन सेकंड की बात की, तो वो वाली जो एरिया है वो कैसा होगा, वो उस, उसकी वैल्यू क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है। मीन्स ये वाला एरिया किसके बराबर होता है, इस वाले एरिया के बराबर होता है। ये है second law of, uh, Kepler's second law. Clear हो रही? देखो अभी यहाँ से यहाँ आपको देखने से पता चल रही होगी एक चीज, देखो यहाँ से लेके यहाँ तक, ये भी एक सेकंड में यहाँ प्लेनेट यहाँ से यहाँ तक रीच किया एक सेकंड में, तो देखो उसको इतना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ा है ना, उसने ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया यहाँ पे वन सेकंड में। और अगर यहाँ की बात करें, यहाँ पे उसने वन सेकंड यहाँ से लेके यहाँ तक रीच किया और उसने कम डिस्टेंस ट्रेवल किया, है ना, क्योंकि ये करना पड़ा उसको। देखो अगर, क्योंकि हमने क्या कहा, केपलर सेकंड लॉ क्या कहता है कि एरिया सेम आना चाहिए दोनों का, है ना। अगर देखो ये प्लेनेट वन सेकंड में इतना ही डिस्टेंस ट्रेवल करता जितना ये वाला है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक आना था कहीं, है ना। फिर अगर हम इसका एरिया निकालते तो वो तो बहुत बड़ा एरिया आना था इसके कंपैरिजन में, ये वाला एरिया कम रह जाना था और ये वाला एरिया बहुत ज़्यादा हो जाना था। पर हमें वैसा तो नहीं चाहिए, हमें तो एरिया, एरिया क्या चाहिए, सेम टाइम में अगर जितना वो एरिया स्वैप कर रहा है उसकी वैल्यू क्या आनी चाहिए, कांस्टेंट आनी चाहिए। और वो कब पॉसिबल है, वो तभी पॉसिबल है अगर यहाँ ये ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है और यहाँ पे कम करना चाहिए, है ना। ये कम, क्योंकि देखो इस वाले एरिया में ये वाला पोर्शन भी तो है इतना बड़ा, और इस वाले जब एरिया निकाला तो ये तो सन के बहुत नज़दीक था, है ना, तो ये वाला डिस्टेंस, ये वाला एरिया, ये वाला जो पोर्शन है ये कम है। पर यहाँ की जब हम बात कर रहे हैं तो ये पोर्शन भी तो इतना बड़ा है, उसकी वजह से एरिया ज़्यादा हो जाना था इसका, है ना। तो उसको हमने क्या किया, अगर इसके बराबर करना है तो क्या करना पड़ रहा, यहाँ पे कम डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ रहा है उसको। कम डिस्टेंस ट्रेवल करेगा तभी तो ये पूरा एरिया इसके बराबर आएगा। देखो ये फिगर से भी क्लियर हो रहा है, वैसे मैथमेटिकली भी ये चीज़ प्रूव करेंगे, ठीक है, बट ये देखो फिगर से भी क्लियर हो रहा है। तो इससे क्या मतलब हो गया, सेकंड लॉ हमें और क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है कि जब भी कोई प्लेनेट रिवॉल्व करता है सन के अराउंड इलिप्टिकल ऑर्बिट में, तो जो उसकी वेलोसिटी है वो क्या रहती है, कांस्टेंट नहीं रहती। जो उसकी लीनियर वेलोसिटी है वो क्या हो रही है, चेंज हो रही है, चेंज हो रही है। देखो यहाँ पे वेलोसिटी अलग होगी, यहाँ अलग होगी, यहाँ पे अलग होगी। अगर मान लो यहाँ से यहाँ तक उसकी वेलोसिटी we one है और यहाँ से यहाँ से यहाँ आने में उसकी वेलोसिटी we to है, है ना, तो देखो ये फिगर से क्लियर हो रहा है, V one velocity greater than होगी we to के। कैसे? Because देखो एक सेकंड में वो यहाँ से यहाँ तक रीच किया, उसको इतना सारा डिस्टेंस उसने एक सेकंड में कंप्लीट किया, it means velocity क्या होगी यहाँ पे ज्यादा, और वही यहाँ पे एक सेकंड में उसने यहाँ से यहाँ तक पहुँचा, वो कम ही डिस्टेंस ट्रेवल किया उसने, it means यहाँ पे कम डिस्टेंस क्यों ट्रेवल, कैसे ट्रेवल करेगा वो एक सेकंड में, सेम टाइम है, यहाँ पे ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, यहाँ पे कम। वो तभी पॉसिबल है अगर यहाँ पे उसकी वेलोसिटी कम रही होगी, है ना, तो यहाँ उसकी वेलोसिटी कम है। देखो तो ये फिगर से क्लियर है, ये वाली वेलोसिटी ज्यादा होगी और ये वेलोसिटी कम होगी। It means अगर कोई प्लेनेट सन के नियर है, बहुत नजदीक है, तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी, वो ज्यादा वेलोसिटी से मूव करेगा। देखो सन से यहाँ नजदीक है वो। और अगर प्लेनेट सन से दूर है तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, कम होगी, we to की वेलोसिटी कम है, सन से जितना दूर वो जाता जाएगा वहाँ पे उसकी वेलोसिटी क्या होगी, कम होगी। क्लियर हुआ? देखो ये वाली चीज यहाँ से क्लियर है। अब देखो यहाँ पर भी हमने यही वाली चीज की हुई है, ठीक है। एक बार दोबारा कह लें, देखो according to this law all the planet sweeps out equal area in equal interval of time, that is areal velocity of a planet around the sun is constant. Areal velocity क्या होती है, area covered per unit time.
ठीक है, वही वाली चीज़ की है देखो यहाँ पे P1 से लेके P2 तक, मीन्स ये वाले एरिया की बात कर रहे हैं हम, इस वाले एरिया की, है ना। ये एरिया किसके बराबर होगा, अगर यहाँ पे हमने लोकेशन P से P3 से लेके P4 भी उसने वन सेकंड में कंप्लीट किया, टाइम सेम होना चाहिए पर, ठीक है, अगर टाइम अलग अलग होगा तो, तो फिर एरिया भी अलग अलग हो सकता है, है ना। सेम टाइम की बात कर रहे हैं, वन सेकंड में वो यहाँ से यहाँ रीच किया, वन सेकंड में वो यहाँ से यहाँ रीच किया, ठीक है। तो ये वाला जो एरिया है ये इस एरिया के क्या होता है, बराबर होता है। मीन्स आप कहीं भी ले लो तो जो एरिया जो आपके स्वेट कर रहे हैं वो, उसकी वैल्यू क्या होगी, सेम टाइम के लिए कांस्टेंट होगी throughout. Means aerial velocity क्या होती है, कांस्टेंट होती है, D A divided by D T. और यहाँ से देखो नोट डाउन जो मैंने अभी बताया आपको, आप इस तरह से नोट्स में राइट डाउन कर सकते हो। Planets do not revolve around sun with constant speed से रिवॉल्व नहीं कर रहा है वो। Planets move faster when it is near to the sun and slower when it is further farther from the sun. जब दूर होगा तो वो क्या करेगा, स्लो, उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। यहाँ तक क्लियर हुआ आपको ये चीज़, ठीक है, ओके। अब देखो इसका प्रूफ है, ये तो हमने एक्सप्लेन कर लिया केपलर सेकंड लॉ क्या है। अब हमें मैथमेटिकली प्रूव करना है ये वाली चीज़ कि D A divided by D T किसके बराबर आना चाहिए, कांस्टेंट है ना, सेम आनी चाहिए उसकी वैल्यू। देखो अब इसका प्रूफ करते हैं। देखो प्रूफ अंडरस्टैंड करने से पहले ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको एक्सप्लेन कर लूँ, ठीक है। आप अपने नोट्स में सिंपल यही चीज़ आपको राइट डाउन करनी है प्रूफ की, इसको आप रफ वर्क भी ले सकते हो, या तो ये इंपॉर्टेंट है because कई बार स्मॉल शॉर्ट क्वेश्चंस में पूछ लेते हैं आपको, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसका यूज़ हम यहाँ पे करने वाले हैं प्रूफ में, ठीक है। तो पहले ये देखो क्या है, हम क्या कह रहे हैं, देखो when planet revolve around the sun its angular momentum remain constant. ये क्या कह रहे हैं, जब प्लेनेट रिवॉल्व कर रहा है सन के अराउंड, ठीक है, तो उसकी जो एंगुलर मोमेंटम होती है ना, उसकी वैल्यू क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है। जैसे ये वाला जो प्लेनेट है ये रिवॉल्व कर रहा है इस तरह से सन के अराउंड, ठीक है, तो इसकी एंगुलर मोमेंटम क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है। ये वाला रिजल्ट हम यहाँ यूज करेंगे। अब देखो इसको कैसे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, कैसे एंगुलर मोमेंटम इसकी कांस्टेंट रहेगी। देखो ये सन है, ये प्लेनेट है, इसके बीच का डिस्टेंस मान लो आर है, ठीक है, ओके। अब इस सन की वजह से यहाँ पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगी वो किस इस डायरेक्शन में लग रही होगी, है ना, क्लियर है ना, ओके। तो देखो जो टॉर्क, अगर हम कहें टॉर्क कितना लग रहा है प्लेनेट पे, तो टॉर्क की वैल्यू किसके बराबर होती है, R cross F, R cross F, ठीक है। अब इस वाले के केस में क्या होता है, आर एफ साइन थीटा, है ना, और थीटा की वैल्यू क्या है आर और एफ के बीच में, देखो आर भी यही है, एफ भी इसी डायरेक्शन में लग रहा है, या तो जीरो डिग्री या वन एटी डिग्री, और sine zero and sine one eighty क्या होता है, जीरो, है ना। तो मीन्स प्लेनेट पे कोई टॉर्क ही नहीं लग रहा है, because देखो आर भी इसी डायरेक्शन में है और क्या है जो आपके पास फोर्स लग रही है वो भी यहीं पे ही है, दोनों along the about the sun ही आ रही है। देखो फोर्स ऐसी लग रही है ना, सन से पास कर रही है, है ना, तो आर और एफ के बीच में एंगल कितना हो गया, जीरो। तो इस पे टॉर्क लग ही नहीं रहा, टॉर्क की वैल्यू क्या हो गई, zero, R cross F equal to zero. और हमने एक चीज पढ़ी हुई है, है ना, अगर नेट टॉर्क जीरो लगता है तो वहां पे एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या होती है, कांस्टेंट होती है।
Law of conservation of angular momentum, है ना, वो, वो, वो हमने अच्छे से अंडरस्टैंड किया था। उसमें क्या कहा था हमने, अगर नेट टॉर्क की वैल्यू जीरो है तो एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या होती है वहाँ पे, कांस्टेंट। It means यहाँ पे टॉर्क की वैल्यू क्या है, जीरो, तो एंगुलर मोमेंटम एल की वैल्यू क्या होगी पूरे उसमें प्लेनेट के लिए, कांस्टेंट होगी। क्लियर? अगर शॉर्ट क्वेश्चन में आता है तो आप इस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हो। क्लियर हुई ये वाली बात? ओके, अब हम कह सकते हैं कि जब भी कोई प्लेनेट रिवॉल्व करता है सन के अराउंड तो उसकी एंगुलर मोमेंटम क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है। ठीक, अगर इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है देखो तो एंगुलर मोमेंटम किसके बराबर होता है, आर क्रॉस पी, ये वाली वैल्यू है, है ना, ये होता है आर क्रॉस पी, मोमेंटम की वैल्यू लिख सकते हैं मास इंटू वेलोसिटी, इस तरह से। क्लियर? तो एल इक्वल टू किसके बराबर हो गया, देखो एम वी आर, ऐसे तो क्या आना था, M V R sine theta, है ना, इस तरह से आना था। पर अभी हम क्या सोच रहे हैं देखो कि जो भी वी और आर के बीच में है वो क्या है, 90 डिग्री का एंगल है। ठीक है, देखो एक सर्कल की जब हम बात करते थे इस तरह से, है ना, तो देखो वेलोसिटी इस तरफ को है, है ना, और ये आर होता है, इनके बीच में एंगल कितना होता है, 90 डिग्री। ठीक है, अब ये तो सर्कल नहीं है, ये तो एलिप्स है, बट इसमें क्या है देखो हम ये अज्यूम करके चल रहे हैं कि इनके बीच का एंगल कितना है, 90, because आपके बुक्स में इसी तरह से दिया था तो मैंने इसी तरह से ये एक्सप्लेन किया ये वाली चीज़। ठीक है, देखो क्योंकि एलिप्स भी क्या है, सर्कल को क्या किया हमने, बस थोड़ा सा प्रेस किया हुआ है। ठीक है, तो एलिप्स बन गया। तो आर और वी के बीच में क्या ले रहे हैं हम, 90 डिग्री का एंगल, तो यहाँ पर क्या आ गया, M V R sine 90 is 1, तो M V R write down कर सकते हैं। इसकी वैल्यू क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है यहाँ पे। क्लियर होगी ये वाली चीज? ओके, अब आओ देखो प्रूफ पे। तो प्रूफ किस तरह से करेंगे, देखो इस तरह से है, आपने नोट्स में बस ऐसे ही राइट डाउन करना है इस तरह से, फिर इसका प्रूफ देखो ये आपके पास यहाँ पे है इलिप्टिकल ऑर्बिट, ये सन है यहाँ पे मान लो, ठीक है, और यहाँ पे प्लेनेट है, ठीक है, पी मान लो, ये प्लेनेट ऐसे मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, ठीक है, इस तरह से इसकी वेलोसिटी है इधर को, ठीक है, और ये वाला डिस्टेंस क्या है, सन से इसका डिस्टेंस प्लेनेट का आर ले रहे हैं हम। क्लियर? अब हमें फाइंड आउट क्या करना है, एरिया, कितना एरिया स्वैप कर रहा है ये वाला, है ना। फिर यहाँ से हम क्या प्रूव करेंगे, D A divided by D T किसके बराबर आना चाहिए, कांस्टेंट के बराबर आना चाहिए। ठीक है, मीन्स हमें एरिया फाइंड आउट करना है, ये वाला एरिया फाइंड आउट करना है। ठीक है, देखो जब हम मान लो डी टी टाइम ले रहे हैं, यहाँ पे हम 1 सेकेंड नहीं ले रहे हैं, स्मॉल टाइम ले रहे हैं डी टी। ठीक है, तो डी टी टाइम में वो यहाँ से लेके यहाँ तक रीच करा प्लेनेट, यहाँ से लेके यहाँ तक इतना डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया। ठीक है, तो डिस्टेंस कैसे निकालते हैं हम, वेलोसिटी इंटू टाइम। ठीक है, तो वेलोसिटी होगी उसकी v और टाइम कितना है, डी टी टाइम में वो यहाँ से यहाँ तक रीच किया, तो ये वाला जो डिस्टेंस है ये किसके बराबर ले सकते हैं हम, वी डी टी के बराबर, है ना। अब देखो इसको ही हमने यहाँ पे राइट डाउन किया, देखो ये वाला यहाँ ड्रॉ किया हुआ है। ठीक है, ये वाला जो, ये वाली जो आपके पास ट्रायंगल बन रही है, इसका हमें एरिया फाइंड आउट करना है। देखो ये ट्रायंगल बन गई ना एक, देखो अभी ट्रायंगल कैसे बन गई, देखो अब हम कहेंगे ये तो एक आर्क है, है ना, ये तो स्ट्रेट लाइन नहीं है, बट हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बहुत ही स्मॉल टाइम की बात कर रहे हैं। तो डी टी टाइम में जो है ये एक आर्क ना रह के ये कैसे बिहेव करेगी, एज ए स्ट्रेट लाइन ही।
क्लियर? तो देखो इस तरह से हमने इसको राइट डाउन किया। ये वाला डिस्टेंस कितना है देखो आर, क्लियर, और ये वाला क्या है आपके पास वी डी टी, इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया उसने। मान लो ये पी था और यहाँ पे पी डैश मान लो, पी डैश में रीच किया वो, पी टू पी डैश मान लो इसको, ठीक है, इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया उसने वी डी टी, ठीक है। इसको क्या मान रहे हैं हम, हम इसको स्ट्रेट लाइन ही मान, मान रहे हैं इस तरह से, because हम बहुत ही स्मॉल टाइम की बात करते हैं, बहुत स्मॉल टाइम की बात करते हैं, तो ये क्या हो गया, एक स्ट्रेट लाइन की तरह ही बिहेव करता है, ठीक है। अब यहाँ से हमें इसका एरिया फाइंड आउट करना है। एरिया क्या होता है, half into base into height, ठीक है। हाफ इंटू बेस कितना है आपके पास, देखो आर आपको विजिबल है, देखो आर ये है बेस, है ना, और हाइट कितनी हो गई ये वाली, है ना, और ये हाइट कितनी होगी वी डी टी, तो हमने ये वाली चीज यहाँ पे राइट डाउन कर ली वी डी टी, है ना। अब यहाँ पे देखो डी ए, because हम स्मॉल, स्मॉल टाइम की बात कर रहे हैं तो स्मॉल एरिया ले लेंगे, D A equal to one by two V R और साथ में आ जाएगा डी टी यहाँ पे, क्लियर, ओके। अब देखो डी ए डिवाइडेड, इस डी टी को यहाँ लेके आ जाओ, तो D A divided by D T equal to आ गया one by two V into R, clear. ये वाली चीज यही तो हमें फाइंड आउट करना था, ये हमें किसके बराबर प्रूव करना है, कांस्टेंट के बराबर प्रूव करना है हमें, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, देखो D A divided by D T equal to किसके बराबर, देखो यहाँ पे one by two V R है, है ना। अगर यहाँ मैं एम से मल्टीप्लाई कर दूं, एम से ही डिवाइड कर दूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कैंसिल आउट हो जाते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। हमने एम से डिवाइड कर लिया, एम से ही मल्टीप्लाई कर दिया यहाँ पे, ठीक है। अब इससे क्या फायदा हुआ, देखो ये किसके बराबर आ गया, एम वी आर, ये किसके बराबर है आपके पास, एंगुलर मोमेंटम, है ना। तो एम वी आर को हम राइट डाउन कर सकते हैं L divided by two M, वैसे आ गया, क्लियर। तो D A divided by D T किसके बराबर आ गया, L divided by two M, means angular momentum divided by two M. अब देखो हमने क्या कहा, अब एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू तो क्या है प्लेनेट के लिए, कांस्टेंट है, हमने अभी प्रूव भी किया, हमने कहा था ना ये वाला रिजल्ट यहाँ यूज होगा। अब हम कह सकते हैं कि एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या होती है, जब प्लेनेट जो है सन के अराउंड जो है रिवॉल्व करता है तो उसकी वैल्यू कांस्टेंट रहती है, ये वाली वैल्यू भी कांस्टेंट है, और मास ऑफ जो आपका प्लेनेट रिवॉल्व कर रहा है इसकी मास की वैल्यू भी चेंज नहीं होने वाली, ये भी कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट, ये सारी टर्म क्या हो गई कांस्टेंट। तो D A divided by D T किसके बराबर आ गया, कांस्टेंट। यही तो है Kepler's second law, और ये हमने प्रूव कर दिया इस तरह से। क्लियर, समझ आ गई ये वाली चीज। अब देखो एक और चीज भी हमने कही थी कि अगर कोई प्लेनेट सन के नजदीक होगा तो वो उसकी वेलोसिटी वेलोसिटी क्या रहती है ज्यादा, और अगर वो दूर होता है तो उसकी वेलोसिटी कम वेलोसिटी से मूव करता है वो। इस चीज को भी प्रूव कर सकते हैं। देखो कैसे, देखो मान लो ये इस तरह से यहाँ पे ये ड्रॉ कर लिया हमने यहाँ पे, ठीक है। मान लो ये पी पॉइंट है और ये मान लो आपके पास क्यू पॉइंट है, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, देखो हमें मान लो यहाँ पे क्या क्या फाइंड आउट करनी है, यहाँ पे एंगुलर मोमेंटम फाइंड आउट करनी है। देखो किस तरह से प्रूव करेंगे वो चीज, एंगुलर मोमेंटम यहाँ पे पी पॉइंट पे वो किसके बराबर होगी, एंगुलर मोमेंटम जितनी क्यू पे है, because हमें पता है एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है, ठीक है। अब मान लो पी पॉइंट पे एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू है आपके पास एल वन, ठीक है, जैसे एल वन मान लो ये किसके बराबर होगी, एल टू, और अगर क्यू पे एंगुलर मोमेंटम कितनी है आपके पास, एल टू है अगर, ठीक है। तो देखो एल वन की वैल्यू क्या आएगी आपके पास, मास तो सेम रहने वाला है, एम मान लो यहाँ पे वेलोसिटी we one थी, ठीक है, और आर वन डिस्टेंस है इसका, मान लो ये वाला, ठीक है, मैं ड्रॉ नहीं कर रही हूँ, ठीक है, इस तरह से आपको अंडरस्टैंड करवाने के लिए इसका आर वन है इक्वल टू, और यहाँ पे एम वी आर, एम तो सेम है प्लेनेट का मास, ठीक है, और यहाँ पे मान लो वेलोसिटी we to velocity से मूव कर रहा है जब वो यहाँ था, ठीक है, वो तो अलग अलग है और आर डिस्टेंस भी अलग है, आर टू है, हम इस तरह से राइट डाउन कर सकते हैं क्योंकि एंगुलर मोमेंटम तो सब जगह कांस्टेंट है, L one equal to L two. देखो एम से एम कैंसिल हो गया, यहाँ से क्या राइट डाउन कर सकते हैं हम, देखो अब V one R one equal to किसके बराबर आ गया, we to are to, और अगर हम V one divided by V two write down कर लें तो किसके बराबर आ गया, देखो R two divided by R one. ये देखो वी वन और आर वन कैसे वेरी कर रहे हैं, इनवर्सली, मीन्स अगर आर वन, अगर ये जो डिस्टेंस है प्लेनेट का सन से, अगर ये ज्यादा होगा तो वेलोसिटी क्या होगी, कम, अगर ये ज्यादा होगा तो इसकी वेलोसिटी कैसी रहेगी यहाँ पे, कम, ठीक है। और अगर आर वन डिस्टेंस कम होगा, मीन्स ये नजदीक होगा अगर इसके, ठीक है, आर वन का डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस कम है अगर प्लेनेट का सन से, तो वेलोसिटी क्या होगी वहां पे ज्यादा। तो यहाँ से हम क्या चीज देख रहे हैं, V is inversely proportional to R, velocity inversely vary कर रही है डिस्टेंस के, जो प्लेनेट का सन से है। क्लियर, ये चीज ऐसे भी प्रूव कर सकते हो अगर शॉर्ट क्वेश्चन में आ गया। क्लियर, देखो ये क्लियर हो गया। अब है देखो kepler's third law. देखो kepler's third law क्या कह रहा है, According to this law, the square of time period is directly proportional to the cube of semi-major axis of elliptical orbit. देखो केपलर थर्ड लॉ को हम लॉ ऑफ पीरियड्स भी कहते हैं because ये टाइम के बारे में बता रहा है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू this law, ये क्या, ये लॉ क्या कहता है, स्क्वायर ऑफ टाइम पीरियड, जो भी टाइम पीरियड है, जितना वो एक कंप्लीट राउंड कंप्लीट करने में टाइम ले रहा है, is directly proportional to कौन, प्लेनेट अराउंड द सन, ठीक है, is directly proportional to the cube of semi major axis of elliptical orbit. देखो इस तरह से था हमारे पास, देखो ये, ठीक है। अब देखो ये वाली चीज और ये, ठीक है, ये वाली, ये क्या है आपके पास, सेमी मेजर एक्सिस, इसको कहते थे हम, क्या कहते थे, देखो सेमी मेजर एक्सिस, ये वाली चीज, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है आपके, देखो मान लो ये आपके पास क्या है, सन है, और ये क्या है आपके पास, प्लेनेट, ठीक है, ओके। तो ये क्या कह रहे हैं, जितना ये टाइम लगा रहा है पूरा का पूरा राउंड कंप्लीट करने में, उसका अगर हम स्क्वायर करें, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके बराबर, cube of semi major axis, ये है सेमी मेजर एक्सिस, इसके क्यूब के बराबर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टाइम पीरियड का स्क्वायर।
देखो ये वाली चीज क्या है, ये वाला जो डिस्टेंस है ए जो है वो क्या है, डिस्टेंस ऑफ प्लेनेट का सन से कितना डिस्टेंस है। देखो अब इस वाले केस में जो डिस्टेंस है वो तो हर जगह अलग-अलग होगा, है ना। सन का देखो यहाँ पे कम होगा, यहाँ ज्यादा होगा, इस तरह से अलग-अलग है। तो अब हमने क्या किया इसमें, उन्होंने क्या किया कि हम एक एवरेज डिस्टेंस ले लिया सन और प्लेनेट के बीच में, क्या ले लिया, एवरेज डिस्टेंस। और वो एवरेज डिस्टेंस उन्होंने किसके बराबर मान लिया, जो सेमी मेजर एक्सिस है आपके इस ऑर्बिट की। सेमी मेजर एक्सिस किसके बराबर है, ये वाला, है ना। तो जो सन से प्लेनेट का डिस्टेंस देखो वो वेरी कर रहा है, आप समझ रहे हो इस बात को, है ना, हर जगह वेरी करेगा प्लेनेट का डिस्टेंस सन से। तो उसको हमने क्या ले लिया, एक एवरेज डिस्टेंस ले लिया सन का प्लेनेट से, वो किसके बराबर मान लिया उन्होंने, जो सेमी मेजर एक्सिस है इसके बराबर, ठीक है। तो टी स्क्वायर किसके बराबर आ गया, ए क्यूब के बराबर, ठीक है। और यहाँ से टी स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा के, ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटेगा तो के ए क्यूब, ठीक है। और T square divided by A cube हो गया कांस्टेंट, ठीक है। अगर हम दो प्लैनेट्स की बात करें तो उनके टाइम पीरियड अलग-अलग होंगे, है ना। डिफरेंट, अ, दो, दो डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट्स की बात करें तो T one square divided by T two square किसके बराबर आ जाएगा, या आप ए वन राइट डाउन करो क्योंकि हमने यहाँ पे ए वन माना था ना इसको, है ना, ए वन और ए टू, है ना, A one cube divided by A two cube, clear, ठीक है। जो सेकंड वाला प्लेनेट होगा उसकी सेमी मेजर एक्सिस हमने ए टू मान ली, ठीक है, और जो फर्स्ट वाला है उसकी ए वन, तो इस तरह से होगा देखो ये वाली चीज। और यहाँ से क्या पता चल रहा है, देखो अभी जितना ज्यादा सन से जो प्लेनेट है वो दूर होगा उतना ही ज्यादा के डायरेक्टली वेरी कर रहे हैं ना, उतना ही ज्यादा उसका टाइम पीरियड होगा, ठीक है। बेसिकली ये क्या है, distance between sun and planet, ठीक है। अब इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स होंगे तो वहां पे आप ये डिस्टेंस ही लोगे, ठीक है। तो thus larger the distance of planet from the sun the larger will be its time of revolution around the sun, clear. तो देखो ये आज हमने केपलर्स के तीनों लॉ के बारे में अंडरस्टैंड किया, I think आपको क्लियर हो गया। Okay, thank you.